वर्तमान सरकार ने मुख्यमंत्री अशोग गहलोत के नेत्रतों में दो साल के अंदर किसानों के आर्थिक उन्नती को सहिकार्ता के माध्यम से साकार करने का एहम काम किया है। किसानों के प्रती समवेधन शेल और गाव ग्रामीर के हमदर्द सीम गहलोत ने किसान को सशक्त करने के लिए सहिकारता के शेत्र में एहम योगदान दिया गेहलोत सरकार के फैसलों से किसान और ग्रामिन राजस्थान के जन जीवन में सकारात्मक परिवर्तन की पहल का आगाज हुआ है। से किसानों को सहकारी फसली रंड से जोड़ना, राज सहकार पोर्टल से पारतर्शिता को बढ़ावा देना, एकी कृत किसान सेवा पोर्टल की शुरुवाद, ग्राम सेवा सहकारी समितियों पर इमित्र केंद्रों की शुरुवाद, यूरिया डियेपी का बफर स्टॉक, बा प्रवावित रहा है लेकिन इस संकट के दोरान भी मुख्यमंत्री गहलोत के नेत्रेतो वाली सरकार ने सहकारी समितियों के कारियों में बदलाव की पहल कर किसानों और आम जन को राहत देने का विशेश काम किया है सहकारी अलपकालिन फसले रिंड चुकाने की अवधी को बढ़ाया समर्थन मुले खरीद केंद्रों में बढ़ुतरी की ग्राम सेवा सहकारी समितियों को नेजी गौर्ण मंडियों का दर्जा दिया सहकारी अल्पकालिन फसले रिण वितरण में 25 फीसदी की बढ़ुतरी की खाद एवं बीज का अग्रिम भंडारण किया दिर्गुकालिन क्रिशी रिण की 5% ब्याज अनुदान योजना की अवधी बढ़ाई 3% ब्याज दर पर क्रिशी उपज रहन रिण 10 लाग दुर्गटना बीमा देकर बढ़ाया धर्ती पत्रों का होसला राजे सरकार के कुछ ऐसे ही फैसलों से किसानों को काफी संबल मिला है यही कारण है कि किसानों को गहलोत सरकार से काफी उम्मीदे हैं वे जानते हैं कि हमेशा अम्मीदाता के साथ खड़े रहने वाले मुख्य मंतरी आगे भी हर हालात में उन्हें संबल देने के लिए तत्पर रहेंगे फॉस्ट इंडियर न्यूस के लिए नेर्मलतिवारिक रिपॉर्ट